Hello everyone, welcome to KAALKHAND YT। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं karnataka gds result के बारे में। दोस्तों 2443 पोस्ट पर वैकेंसी आई थी और काफ़ी सारे लोग इसके रिजल्ट के बारे में पूछ रहे थे। पिछले दिनों जो मैंने gujrat gds result और आपका jharkhand gds result पर वीडियो डाला था, तो उसमें आप लोग कमेंट आए थे कि karnataka gds result के बारे में बताने के लिए। तो दोस्तों आज हम इसके बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और साथ ही वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं हम karnataka रिजल्ट पर। जैसा कि मैंने आप सभी को पिछले वीडियो में बताया था कि अभी तक क्योंकि झारखंड का रिजल्ट नहीं आया है तो इस वजह से हो सकता है कि आपका karnataka का भी रिजल्ट लेट हो सकता है, क्योंकि झारखंड का रिजल्ट जो वो 3 महीने के अंदर आ जाना था, लेकिन अभी 4 मंथ हो चुके हैं। और karnataka का रिजल्ट अगर हम आने के एक डेट के बारे में बात करें तो जैसा कि आपको पता होगा कि karnataka की वैकेंसी जो है वो 21 तारीख को आई थी दिसंबर में और 20/1/2021 लास्ट डेट था। तो ऐसे में अप्रैल में बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आपका रिजल्ट आएगा, वो भी 20 तारीख के बाद, क्योंकि 20 से 20 जो आपका 90 दिन का समय पूरा हो जाता है और इसके बाद जो आपका रिजल्ट आ सकता है। और काफ़ी सारे साइटों पे भी यह बताया गया है कि अप्रैल में आपका टेंटेटिव है रिजल्ट आएगा। हालांकि मैं यहाँ पे साइटों की बात नहीं करूँगा क्योंकि यहाँ पे बार-बार समय चेंज होते रहता है, लेकिन जो मैंने पिछले वैकेंसियों में देखा है जीडीएस के, उसके हिसाब से आपका अप्रैल में 20 तारीख के बाद रिजल्ट आ जाएगा। तो दोस्तों जैसे ही रिजल्ट आएगा मैं आपको अपडेट कर दूंगा, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा।